हेल्थ, ब्यूटी और प्रोडक्ट्स के रिव्यू से रिलेटेड जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
दोस्तों, इस चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, दाद खाज खुजली का रामबाण उपाय करेले के द्वारा। दोस्तों, करेले करेले की सिर्फ सब्जी ही नहीं बनाई जाती, करेले का जूस ही नहीं बनता। स्किन प्रॉब्लम है, चाहे आपका फंगल स्किन प्रॉब्लम है, किसी में भी करेले का यूज़ आप आराम से कर सकते हैं। करेले के यूज़ के द्वारा हम fungal infection कैसे ख़त्म होता है और दांत खाज खुजली की किस तरह से समस्या का निपटान होता है, इसके लिए हम आपको ये वीडियोस बता रहे हैं। तो आपको दोस्तों ये करेले का छोटा-छोटा टुकड़ा, ये देखिए छोटे-छोटे टुकड़े में ऐसा सबसे पहले छोटे-छोटे टुकड़े में इस तरह से काट लेंगे। काटने के बाद ये छोटा-छोटा टुकड़ा जो है इसको आपको किसी भी मिक्सचर की सहायता से आपको एक करेला लेंगे, उसको काट लेंगे और मिक्सचर की सहायता से आप इसको स्क्रब कर लेंगे, पूरा मिक्स करके इसको बारीक रूप से पीस लेंगे। पीसने के बाद एक बाउल में ये आपका एक बाउल में आपको ये ले लेंगे, ये पिसा हुआ एक बाउल में आप ले लेंगे पूरा। ये यहाँ पे हम पीस के रखे हैं, एक बाउल में आप ले लेंगे। इसमें आपको दूसरा जो चीज़ मिलाना है, कोकोनट ऑयल को मिलाना है। कोकोनट ऑयल आपको इसमें लगभग ये यहाँ पे निहार का कोकोनट ऑयल हमने लिया है, इसमें आपको एक चम्मच के बराबर, लगभग एक चम्मच के बराबर हम यहाँ पे कोकोनट ऑयल, ये देखिए नारियल का तेल हम इसमें मिला रहे हैं। ये इसमें नारियल का तेल आपको दांत खाज खुजली के लिए नारियल का तेल जो होता है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तीसरा चीज़ हमने जो मिलाया है ये कपूर का यूज़ हमने किया है। पूजा में जो हम कपूर यूज़ करते हैं, कपूर का हमने यूज़ किया। एक कपूर की टिक्की को पाउडर कर लेंगे दोस्तों। ये हम एक कपूर की टिक्की को हम ये पाउडर कर लेते हैं। और पाउडर करने के बाद ये हम आपको बतला रहे हैं, ये पाउडर करने के बाद आप इसको ये चम्मच में लेके और इसमें एक कपूर की टिक्की को मिला देना। दोस्तों, कैम्पूर में मेनली रूप से पाया जाता है जो केमिकल इंग्रेडिएंट्स, वो दाग खाज खुजली के लिए बहुत ही रामबाण उपाय। अब इसको अच्छे से आपस में आप अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अब आपको ये देखिए हम अच्छे से मिला दिए हैं। मिलाने के बाद ये रेमेडीज़ आपका बनने पे है। अब इसमें एक चीज़ आपको मिलाना है, वो पीपरमिंट का थोड़ा सा इसका पीपरमिंट यूज़ करना है। ये देखिए यहाँ पे पीपरमिंट आप मार्केट तो चाहें तो मार्केट से ख़रीद के ले सकते हैं, कहीं भी पंसारी की दुकान में आपको पीपरमिंट मिल जाएगा। ये देखिए पीपरमिंट थोड़ा सा इसमें मिला देना है। ये हम थोड़ा सा पीपरमिंट इसमें मिला दिए। ये देखिए इससे आपको क्या होगा, दांत खाज खुजली के जगह पे बहुत ज़्यादा जलन होता है, वो नारियल तेल में मिलने के बाद ये ठंडक देती है। और अब आप इसमें मिला देंगे। मिलाने के बाद ये ये देखिए, ये मिल गया है। अब इसको आपको दांत खाज खुजली के जगह पे एक कॉटन की सहायता से आपको अप्लाई करना है। ये आप कॉटन की सहायता, एक कॉटन ले लेंगे, कॉटन की सहायता से इसको इस तरह से लेके और खुजली के जगह पे आप इसको अच्छे से बारीक से अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद आधा घंटा इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, या तो होल नाइट इसको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट के लिए आपको होल नाइट इसको छोड़ देना पड़ेगा। होल नाइट इसको छोड़ने के बाद सुबह नॉर्मल वाटर से इसको धो लेंगे, या तो अगर ज़्यादा fungal infection का प्रॉब्लम है तो गर्म पानी से इसको धो लेंगे। धोने के बाद सप्ताह में तीन से चार बार अगर आपने इसका यूज़ किया तो आपका दाद खाज खुजली जो है वो ख़त्म हो जाएगा दोस्तों, और आप खुजली की वजह से जो आपको समस्याएं आती है वो ख़त्म हो जाएंगी। तो दोस्तों ये रेमेडीज़ को आप घर में बना सकते हैं, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों हम आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद।